जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 24 जून, बड़ा गुरुवार, ज्येष्ठ पूर्णिमा। काफी समय के बाद में बहुत ही अच्छा शुभ योग बन रहा है। इस दिन गौ माता की पूजा करने का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति हर प्रकार से निराश हैं, हताश हैं, परेशान हैं, उनको भगवान विष्णु और गौ माता की पूजा जरूर करनी चाहिए। पूर्णमासी वाले दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और सत्यनारायण भगवान का पूजन किया जाता है। इस दिन सत्यनारायण भगवान की कथा भी की जाती है। जिस घर में भगवान विष्णु का पूजन होता है वहां पर स्वयं माता लक्ष्मी विराजमान रहती हैं। सर्वप्रथम उठते ही थोड़ा सा गंगाजल और हल्दी डाल करके जल में स्नान करना चाहिए। उसके बाद में सूर्यदेव की पूजा करनी चाहिए। सूर्यदेव की पूजा का विशेष महत्व है। प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए। ऐसा करने से हमारे सभी दोषों का निवारण हो जाता है, हर कार्यों में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं। उसके बाद में आपको भगवान विष्णु का पूजन करना है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो व्यक्ति सत्कर्म करता है उस इंसान की किस्मत बदल जाती है। शास्त्रों के हिसाब से कहा जाता है जिस घर में पहली रोटी गौ माता के लिए निकाली जाती है वह घर देव तीर्थ के समान माना जाता है। इसलिए इस दिन पूर्णमासी वाले दिन पहली रोटी गौ माता के नाम की निकालें, उससे चुपड़ें घी से और उसके ऊपर गुड़ रख दें। सत्यनारायण भगवान की पूजा करते समय हाथ में जल लेकर के संकल्प करें कि हे प्रभु, आप हमारे मनोरथ पूरे करें। ऐसा करने के बाद में आप पूरी कथा कर सुने। उसके बाद में आपको इस दिन गुरुवार भी पड़ रहा है तो एक लोटे में थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल, गुड़ डाल करके वह पानी आपको केले के पेड़ पर डाल देना चाहिए। उसके बाद में घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बनाना चाहिए। यह भी बहुत ही पवित्र माना जाता है। घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, तिजोरी पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, किचन में स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, मंदिर के पास स्वास्थ्य चिन्ह बनाने चाहिए। ऐसा करने से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं, मनवांछित फल प्रदान करते हैं, हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं उस व्यक्ति के जो भगवान विष्णु की पूजा करता है। भगवान विष्णु की पूजा करते समय थोड़ा सा गुड़ भगवान के सामने रख दें, दो केले रख दें। कदली फल यानी केले का विशेष महत्व है। उसके बाद में आप जब पूजन पूर्ण हो जाए तो दो केले ले जाएं, गुड़ और रोटी ले जाएं। गौमाता के सामने जाकर के सबसे पहले उनको प्रणाम करना है, उनके मस्तक पर आपको टीका लगाना है। उसके बाद में आप जो पदार्थ लेके गए हैं उसे आप खिला दें। इस दिन आटे का पेड़ा यानी आटे की लोई बनाकर उसके गुड़ और चने भीगे हुए जो चने की दाल है वह उसके अंदर रख करके ये भी गौ माता को खिला सकते हैं। इसका भी विशेष महत्व है। भगवान प्रसन्न हो जाते हैं जो व्यक्ति गौ माता की पूजा करते हैं।
तो आपके कार्यों में कैसी भी रुकावट आ रही है, चाहे संतान प्राप्ति के कार्य में रुकावट आ रही है, चाहे आपकी नौकरी में रुकावट आ रही है, चाहे शादी में रुकावट आ रही है, आपको यह कार्य जरूर करना चाहिए। यानी गौ माता की पूजा पूर्णमासी के दिन जरूर करनी चाहिए। ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा, आपकी हर प्रॉब्लम सॉल्व होगी। बहुत ही अच्छा शुभ योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। काफी सालों के बाद में गुरुवार की ज्येष्ठ पूर्णमासी पड़ रही है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को शेयर जरूर करें और जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में गौ माता की जरूर लिखें। जय गौ माता की।